बच्चों प्रीवियस क्लास में हमने शारीरिक स्वास्थे के बारे में पढ़ा था आज का हमारा टॉपिक है मानसीक स्वास्थे या मेंटल हेल्थ मानसीक स्वास्थे ये भी स्वास्थे का एक महत्वण अव्यव है क्योंकि शारीरिक स्वास्थे तो केवल बिमारियों का ना होना होता है लेकिन मानसीक स्वास्थे मन से रिलेटिड है जब तक हमारा मन स्वस्थ नहीं होगा हम मानसीक रूप से स्वस्थ नहीं होगे तो हम मानसिक स्वास्ते जो है ये शारीरिक स्वास्ते से भी जुड़ा हुआ है इनका आपस में अटूट संबंध है क्योंकि अगर शरीर स्वस्त होगा तभी उसमें स्वस्त मन का निवास होगा क्योंकि अगर व्यक्ति शारीरिक रूप से परेशान है उसे कोई बिमारी है कोई परेशानी है तो वो व्यक्ति मानसिक रूप से जो है वो स्ट्रोंग मजबूत नहीं हो सकता तो मानसिक रूप से स्वस्त होने के लिए शारीरिक स्वस्त होना बहुत जरूरी है लेकिन ये ज दोड की लाइफ है मानव जो है वह धन के पीछे भाग रहा है एक अंधी दोड में भागा जारा है उसे learned ही नहीं पता कि वह किस राष्ते पर जा रहा है क्या वह प्राप्त करना चाहता है तो अधिकांश लोग इस समय मांशिक परेशानियों से ग्रसीत हैं आप सब जानते हो कि समय चिंटा कल है कलेश मानसिक जो है वो असंतुलन जो है यह सारी चीजें हमें घेरे हुई हैं कि हमारा लाइफ स्टाइल ही हमारा जीवन यापन का तरीका है वही इस समय हैं एसा हो गया है कि हम मानसीक रूप से स्वस्थ नहीं हैं विशेश करके विकास से देशों की अपेक्षा विक्सित देशों में मानसीक स्वस्थता जो है वह अधिक है क्योंकि वहां का जो लाइस्टाइल है वह हमारे से भी जादा भाग-दोड़ का complicated है जैसे जैसे विज्ञान ने प्रगती करी तक्नीक की प्रगती हुई वैसे वैसे मानव जो है एक मशीन की भाती कारे करने लग गया क्योंकि मानव की कारेक्षमता भी बढ़ गई है और वो मशीन की भाती संगर्ष करता जह रहा है जिसका परिनाम ही मांसिक अस्वस्तता है क्योंकि मानव जो है लगातार भागा जा रहा है और उसे कुछ नहीं पता वो किस चीज के पीछे भाग रहा है क्या प्राप्त करना चाहता है जिस मानसिक संतुष्टी को प्राप्त करने के लिए, जिस शांति को प्राप्त करने के लिए हम दिन रात काम कर रहे हैं, वो शांति हमें प्राप्त नहीं हो रही है, जिसका रजल्ट है मानसिक अस्वस्थता तो सबसे पहले हम मानसिक स्वास्थय के लक्षन करेंगे कि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के क्या लक्षन होती हैं फरस्थ आता है इसमें वो व्यक्ति शांत, संतुस्थ, फरसन, एम, आनंदित होना चाहिए शांत मतलब उसके मन के अंदर कोई भी कल है कलेश, कोई भी विचार जो है वो लगातार ना चलते हों उसका मन शांत रहे, एक जगा ठीका रहे, संतुष्थी हो व्यक्ति को, जो चीज उसके पास है वो उसी से सैतिस्वाइड हो, उसी से खुशी प्राप्त करने की कोशिश करे परसन रहना चाहिए व्यक्ति को और हमेशा आनंदित रहना चाहिए परसनता और आनंदित जो व्यक्ति होगा, वो परसनता उसके चहरे से ही दिखाई देती है नेक्स्ट आ जाता है कि सव नियंत्रण, सव नियंत्रण मतलब स्वय के उबर नियंत्रण, व्यक्ति का अपनी भावनाओं पर कंट्रोल होना चाहिए, अपने आप पर कंट्रोल होना चाहिए, उसे जो है अधिक क्रोध या यूं कहें कि वो समेगों का गुलाम भी नहीं हो, अपनी इच्छाओं पर उसका कंट्रोल हो, अपनी भावनाओं पर उसका कंट्रोल हो, नेक्स्ट आ जाता है समेगात्मक नियंत्रण, वही बाद रिपीट हो रही है कि समेगात्मक नियंत्रण, मतलब व्यक्ति समेगों का गुलाम ना हो, उसका अपने समेगों पर कंट्रो क्रोध इर्षया द्वेश जिग्यासा ये चीज़े उसके उपर हावी ना हो उसे परिशान ना करें ना तो व्यक्ति खुशी में बहुत अधी खुश हो जाए ना ही दुख में इतना गमगीन हो जाए कि वह स्वैं को बूल जाए मतलब उसे खुशी के समय और दुख के समय ब व्यक्ति में अरजस्टमेंट की पावर होना चाहिए समयोजन की क्षमता होनी चाहिए जैसा वातावरण उसको मिले उस वातावरण में वो स्वैं को ढाल ले अपने आपको उसी वातावरण में समयोजित कर ले नेक्स आता है निर्णे लेने की क्षमता जो मानसी कुप से स सही ढंग से और अच्छा नियन्या ले सके ऐसा तभी हो सकता है जब व्यक्ति मानसिक रूप से पूरण तया स्वस्त हो और वो जिस काम के बारे में नियन्या लेना चाहा रहा है उस काम पर फोकस करें उस काम पर अच्छे से कंसंट्रेट करें और फिर उसके लिए अच्छे स अच्छा decision ले next आता है आतम नियंच्रण व्यक्ती का अपने उपर नियंच्रण होना चाहिए वो किसी के साथ जो है बुरा वहवार ना करे सबके बारे में अच्छा सोचे खुद के समयगों पर भी नियंच्रण होना चाहिए कुद के वहवार पर भी नियंतरण होना चाहिए कि व्यक्ति किसी के साथ बुरा वहवार ना करे जिससे की सामने वाले व्यक्ति को दुख हो next आता है दूसरों की खुशी चाहता हो मतलब उसके लिए दूसरों की खुशी सर्वो परी हो व्यक्ति केवल स्वे के लिए ना जी रहा हो बलकि अपना जो उसका आसपास का environment है अपना जो उसका परिवार है आसपास जो उसके लोग जुड़े हुए है समाज के उसके साथ उनके खुशी चाहता हो ऐसा नहीं हो कि व्यक्ति सिर्फ स्वे के प्रगती चाहता हो और बाकी दूसरों को गिरा करके स्वें आगे बढ़ना चाहता हो, वो अपने साथ साथ, अपने आसपास के लोगों का समाज का भी कल्यान चाहता हो, वो यह जाए कि सभी खुश रहें, तभी व्यक्ति मानसिक रूप से संतुष्ट और स्वस्त रह सकता है, यह थे मानसिक स्वस्ते के लक्षन, नेक्स्ट बाट आती है कि मानसिक स्वस्ते को कोन-कोन से कारक परभावित करते हैं, मानसिक स्वस्ते को परभावित करने वाले कारक, फरस्ट आता है शारीरिक स्वस्ते, यह हम पहले ही डिसकस कर चुके हैं, कि स्वस्त शरीर में ही स्वस्त मस्तिश्क का लिवास अगर व्यक्ति का शरीर स्वस्थ होगा, अगर वो शारीरिक रूप से स्वस्थ है, उसे कोई बिमारी नहीं है, तभी व्यक्ति के अंदर स्वस्थ मन का निवास होगा. अगर व्यक्ति को कोई दुख है, कोई परेशानी है, कोई डर्द है, तो वो व्यक्ति मांसिक रूप से स्वस्त नहीं हो सकता क्योंकि उसका मन बारी बारी उस दुख के बारे में, उस बिमारी के बारे में सोचता है इसलिए मानसिक स्वास्था को प्राप्त करने लिए शारीरिक स्वास्था को प्राप्त करना अत्यन आवश्यक है नेक्स आती है समाजिक कारक समाजिक कारक मतलब हमारे आसपास का समाज हमारे आसपास के लोग आसपास के हमारे जो लोग हैं हमारे जो contact में लोग आती हैं वो भी मानसी स्वास्ते को परभाविद करते हैं क्योंकि अगर हमारा behavior, हमारा वैवार अच्छा है लेकिन हमारे जो आसपास के लोग हैं वो लगातार हमें परताडित करते रहते हैं हमें परिशान करते रहते हैं उनका behavior अच्छा नहीं है तब व्यक्ति मानसिक रूप से आस्वस्त हो जाता है इसे कहते हैं समाजिक कारत कि समाज के लोग हमारे जो आस्वस्त के लोग हैं अगर वो भी मानसिक रूप से स्वस्त हैं तब ही हम स्वस्त रह सकते हैं अगर वो हमें मानसिक प्रताड़ना देते रहेंगे तो व्यक्ति मानसिक रूप से उनकी वजह से भी परिशान हो सकता है नेक्स प्रीजन आता है वंशा नुकरम वंशा नुकरम का अर्थ होता है वो गुण जो हम अपनी पिछली पीडी से मतलब अपने माता पिता दादा दादी नाना नानी से लेकर आते हैं वो कुछ मानसिक बिमारियां ऐसी होती हैं जो कि genetic factor की वजह से हो जाती है वंशा नुकरम की वजह से हो जाती है कि जो हम अपनी पुरानी मेडी से लेकर आते हैं जैसे कि सीजो प्रेनिया नामत बिमारी है जिसमें बालक दिन में बैठा बैठा कल्पनाओं के यूग में ही गु वस्तिता का रीजन बन सकता है नेक्स्ट आता है ड्रग्स ड्रग्स मतलब नशा जो लोग ड्रग्स लेते हैं शराब पीते हैं स्मॉकिंग करते हैं वो लोग भी मानसिक रूप से अस्वस्त रहते हैं क्योंकि कहा तो यही जाता है कि ये चीजे मानसिक रूप से शांत करती है है व्यक्ति को लेकिन reality आटी है कि यह चीजे मानसिक रूप से शाल डए करती बलकि मन की सोचने और ने समझने की क्षमता को खतम कर देती है तो दीरे-दीरे इंका इतना डूष परभाव रहता है कि व्यक्ति मानसिक रूप बिमार रहने लग जाता है तो ये मुख्य कारक थे जो की मानसिक स्वास्थे को परभावित करते हैं उनके उपर इफेक्ट डालती है तो आज हमने मानसिक स्वास्थे किया कल का हमारा टॉपिक रहेगा समाजिक स्वास्थे Thank you